तो हेलो दोस्तों, मैं हूं अवनीश और आप देख रहे हो सुपर स्टॉक एडवाइजर। दोस्तों बात करेंगे Alok industry limited के बारे में। अब देखिए Alok industry में कंटिन्यू गिरावट आई है, एक बहुत बड़ा मोमेंटम आया था, उसके बाद फिर से गिरावट, थोड़ा सा रिट्रेसमेंट दिखाया था, लेकिन फिर से यहाँ पे हम लोगों को गिरावट देखने के लिए मिल रहा है। देखिए जो भी बोलूँगा एकदम क्लियर बोलूँगा, फिबोनाची के लेवल के साथ बोलूँगा, और जो भी मैं बोलूँगा वो उसका सत्यापन जो है वो फिबोनाची लेवल करेगा और वहीं आप लोगों को आने वाले समय में भी ये सत्यापित करके दिखाएगा कि जो मैं बोल रहा हूँ सही है या गलत है। फिब फिबोनाची का एकदम परफेक्ट वाला लेवल आप लोग देख सकते हो। यहाँ से मैं ये वाले लो से लेके ये वाला जो हाई है उस हाई तक मैंने फिबोनाची लो लेवल मतलब लगाया है, फिबोनाची लगाया है। और जो मेरा मेन सपोर्ट जो मैं आप लोगों को ड्रॉ करके बताता हूँ 138% का, उस 138% के सपोर्ट पे जो है ये आ चुका है, बिल्कुल आ चुका है। अब अगर देखिए एक स्टेप यहाँ पे पूरा होता है इसका मेन सपोर्ट, इसको अगर ऊपर जाना है तो अब यहीं से इसको ऊपर जाना पड़ेगा और कम से कम फिर से एक बार के लिए एक सौ जो इसको जो है एक बार तीस रुपये का लेवल टच करना पड़ेगा, बारह रुपये से तीस रुपये, आप समझ सकते हैं कितने परसेंट का रिटर्न हो जाएगा। तो आने वाले एक साल के लिए इसमें मेरा जो टारगेट रहेगा वो तीस रुपये के आसपास का रहेगा और मुझे एकदम मतलब कंफर्म है कि ये एक साल के अंदर अंदर ये तीस रुपये का टारगेट जो है वो दे देगा, ऐसी संभावना मुझे बहुत ज़्यादा दिख रही है। मैं तो चलिए आज बोल ही रहा हूँ, लेकिन आने वाले समय में मेरा फिबोनाची का लेवल खुद खुद बोलेगा आप लोगों को, और जब ये पच्चीस रुपये तीस रुपये पे ट्रेड करता हुआ दिखेगा तब आप लोगों को याद आएगा कि हाँ किसी ने बोला था कि ये यहाँ से ऊपर जा सकता है। है पहले से तो बिल्कुल इसको होल्ड करना है, बेचना ही नहीं है, सबसे पहली बात। नहीं है तो यहाँ पे छोटी मोटी क्वांटिटी में ख़रीदारी भी कर सकते हैं। हालांकि इससे भी अच्छे अच्छे स्टॉक्स मैं आप लोगों को बताते रहता हूँ अपने ग्रुप में, फ्री वाले ग्रुप में भी, और आप ऑप्शन का जो स्विंग ट्रेडिंग का और ऑप्शन का ग्रुप है उसमें भी बताता रहता हूँ, ठीक है ना। तो आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को लिंक मिल जाएगा। और अपने लाइव पे भी बताता रहता हूँ हर दिन मैं इस वाले चैनल पर तो नहीं, अपने मेन वाले चैनल पे सुपर स्टॉक एडवाइजर वाले चैनल पे हर दिन लाइव आता हूँ, वहाँ पे भी मैं आप लोगों को अच्छे अच्छे स्टॉक्स जो है वो बताते रहता हूँ। तो देखिए इसको होल्ड करना है बिल्कुल इसी लेवल से, इसमें जो है एक अच्छा सा मोमेंटम आ सकता है, ऐसी मुझे संभावना दिख रही है। ये वीकली चार्ट है और वीकली चार्ट पे मुझे बहुत शानदार इसका पैटर्न दिख रहा था। डेली चार्ट पे भी देखेंगे तो डेली चार्ट पे भी इसका जो पैटर्न दिख रहा है वो शानदार ही दिख रहा है, ठीक है ना। अब इसमें भी अगर हम लोग देखेंगे, देखिए यहाँ से पैनिक में गिरावट करा, अभी वॉल्यूम मैं हटा दिया, नहीं वॉल्यूम भी यहाँ से बढ़ रहा था, तो जो गिरावट हो रही थी मेरे समझ से इसमें परफेक्ट अब गिरावट हो चुकी है। यहाँ से ब्रेकडाउन नीचे के साइड में दे चुका है। अब इस ब्रेकडाउन पे बहुत सारे लोग जो है वो निकल चुके होंगे और यहाँ से नए लोग अब एंटर होंगे और यहाँ से इसमें एक मोमेंटम तीस रुपये तक आ सकता है, ऐसी संभावना मुझे है। तो विश्वास कर लीजिएगा, अगर करना हो तो एक सौ अड़तीस परसेंट का मेरा फिबोनाची का परफेक्ट लेवल है और हर बार इसी लेवल से जो है बाउंस बैक आता है या फिर कहें पुल बैक आता ही आता है। तो देख लीजिएगा, अगर इस लेवल को ये ब्रेक करता है आने वाले एक दो हफ्ते के अंदर अंदर, या फिर मतलब पाँच छः कैंडल अगर इसके नीचे और फिर से ये बनाता है बारह रुपये के नीचे, तो फिर आप लोग लिख के ले लीजिएगा कि सात साढ़े सात रुपये के आसपास क्लियर जाएगा, एक पैनिक मोमेंटम में जाएगा, इस तरह से गिरावट में, बड़ी सी गिरावट में जाएगा। तो रुकेगा तो यहीं से रुक के भागेगा, वरना गिरेगा तो ये सात साढ़े सात रुपये तक भी जा सकता है और फिर वहाँ पे जाने के बाद फिर से डिसाइड होगा कि फिर ऊपर जाएगा कि नहीं जाएगा। तो अभी बारह रुपये के बाद सीधा इसका स्टॉप लॉस जो बन रहा है, नीचे की साइड में सपोर्ट बन रहा है, वो साढ़े सात रुपये पे या फिर कह लें कि आठ रुपये के आसपास बन रहा है। लाइन देखेंगे, ये वाली लाइन जो है कितने पे आ रही है, आठ रुपये पे आ रही है। तो बारह रुपये से सीधा जो है आठ रुपये पे जाएगा, मतलब तीस चालीस परसेंट की गिरावट कंटिन्यू इसमें जो है होने वाली है अगर यहाँ से सस्टेन नहीं करता है तो। तो ठीक है, बिल्कुल इसको खरीदारी अभी करना। हाँ, एक ग्रीन कैंडल बन जाए तब आप लोग खरीदारी करेंगे तो अच्छा रहेगा, या फिर किसी दिन अगर दो तीन परसेंट की या पाँच परसेंट की तेज़ी इसमें आए उस दिन आप लोग इसको खरीदेंगे तो अच्छा रहेगा, ठीक है ना। तो देख लीजिएगा, तेरह रुपये के ऊपर बहुत सेफ रहेगा इसमें खरीदारी करना, तो मेरे हिसाब से अच्छा रहेगा, आप लोग देख लीजिएगा और इसको जो है आप लोग होल्ड करके रखिएगा, ठीक है ना। वीडियो अगर पसंद आ गया है तो प्लीज़ करके लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में।